नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Suhana Free classes में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं आज आप सभी लोगों के सामने उपस्थित हूँ अपनी दूसरी वीडियो के साथ, जो कि हमारा किस पे है, संसद, लोकसभा, राज्यसभा तथा समितियां पर। और ये मेरी दूसरी वीडियो है। अगले वीडियो में हमने 25 प्रश्नों के संग्रह को किया था, जो कि हमारे घटना चक्र की बुक से मैंने लिए थे, और यह भी घटना चक्र की बुक से उसके आगे के प्रश्न हैं। दूसरी वीडियो है ये उसकी, संसद, समितियाँ, लोकसभा और राज्यसभा की। जो भी बच्चे किसी भी तरह की एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे कि TGT, PGT, NET JRF, political science से, वह सभी मेरे वीडियो को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी अच्छी कर सकते हैं। तो ठीक है, आइए हम अपने प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा देखिए छब्बीसवां प्रश्न क्या है कि भारत की संसद से व्यक्त होता है। भारत की जो संसद है, पार्लियामेंट है, उससे क्या व्यक्त होता है? यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है लोकसभा, दूसरा राज्यसभा एवं राष्ट्रपति, दूसरा है लोकसभा, तीसरा है राज्यसभा और चौथा है लोकसभा एवं राज्यसभा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, आपको वो बताना है। और यह दो बार आपके जो है पीजीटी परीक्षा में पूछा गया है, एक बार 2009 में और एक बार 2010 में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए आंसर। जो आपकी भारत की संसद है वह किससे मिलकर बनी हुई है? लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति से। आइए चलते हैं हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर। पहले इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 79 के अनुसार भारतीय संसद का गठन राष्ट्रपति एवं संसद के दोनों सदनों राज्यसभा और लोकसभा से मिलकर होता है। तो यहाँ देखिए एक प्रश्न और बनता है कि किस अनुच्छेद के अनुसार, तो बताइएगा अनुच्छेद 79 के अनुसार। इसके अंतर्गत क्या आता है, जो आपकी भारतीय संसद है यानी आपका जो इंडियन पार्लियामेंट है उसका गठन किन किन लोगों से मिलकर बना होता है? पहला तो राष्ट्रपति, दूसरा लोकसभा और तीसरा है राज्यसभा। या तीनों से मिलकर आपके क्या भारतीय संसद का क्या होता है, गठन होता है। आइए चलते हैं हम अपने सत्ताईसवें प्रश्न की ओर। हमारा सत्ताईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारतीय संसद निर्मित होती है। तो जो आपकी भारतीय संसद है, इंडियन पार्लियामेंट है, वो किससे बनी निर्मित हुई रहती है, किससे बनी होती है? और यहाँ चार ऑप्शन दिए हैं। पहला है राष्ट्रपति, राज्यसभा एवं लोकसभा द्वारा, दूसरा है राज्यसभा एवं लोकसभा द्वारा, तीसरा ऑप्शन है आपका राज्यसभा, लोकसभा एवं अटॉर्नी जनरल द्वारा, और चौथा ऑप्शन है आपका राज्यसभा, लोकसभा एवं निर्वाचन आयोग द्वारा। तो वही प्रश्न आपसे दोबारा पूछा गया है, बस उस प्रश्न को पूछने का तरीका बदल दिया है उसने। यहाँ पर क्या पूछा है कि भारतीय संसद निर्मित होती है, तो किससे निर्मित हो, हुई रहती है? ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, राष्ट्रपति से, राज्यसभा से एवं लोकसभा। और किस अनुच्छेद के अंतर्गत ये आता है? अनुच्छेद 79, मैंने अभी आपको ऊपर बताया था। चलिए अब हम अपने अट्ठाईसवें प्रश्न को देखते हैं। हमारा अट्ठाईसवां प्रश्न क्या है कि भारतीय संसद में कौन-कौन सम्मिलित है। इसमें क्या पूछा है कि जो आपका इंडियन पार्लियामेंट है उसमें क्या क्या सम्मिलित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके, राज्यसभा, लोकसभा, लोकसभा व राज्यसभा, और चौथा है भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा व राज्यसभा। यही तीसरी बार वह प्रश्न पूछ रहा है, बस प्रश्नों का तरीका बदल गया है पूछने का, पर प्रश्न वही है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? डी।
जो आपका जो है भारतीय संसद में क्या क्या सम्मिलित होता है? भारत का राष्ट्रपति और दोनों संसद, लोकसभा एवं राज्यसभा। आइए चलिए हम अपने उनतीसवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा उनतीसवां प्रश्न क्या है कि संसद की संरचना होती है, तो किससे होती है संसद की संरचना? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके। पहला है लोकसभा से, दूसरा है राज्यसभा से, तीसरा है लोकसभा एवं राज्यसभा से, और चौथा है लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति से। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। ये चौथी बार वही प्रश्न पूछ रहा है और आप सभी को मैंने कई बार बता दिया है कि संसद में की संरचना या सम्मिलित किससे होता है, वो लोकसभा से रहता है, राज्यसभा से और राष्ट्रपति से मिलकर आपकी संसद बनती है। तो आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, संसद की संरचना लोकसभा, राज्यसभा और एवं राष्ट्रपति से होता है। आइए चलिए हम अपने तीसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है कि भारत की संसद में सम्मिलित है, तो भारत की संसद में क्या सम्मिलित है? तो यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है लोकसभा और राज्यसभा, दूसरा है लोकसभा, राज्यसभा और प्रधानमंत्री, तीसरा है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, और चौथा है लोकसभा, राज्यसभा और लोकसभा अध्यक्ष। वही प्रश्न दोबारा पूछा है, मैंने आपको कई बार बता दिया, फिर से बता रही हूँ कि भारत की संसद में क्या क्या सम्मिलित है। तो भारत की संसद में अनुच्छेद 79 के अनुसार राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा सम्मिलित है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। आइए चलिए हम अपने थर्टी वन प्रश्न को देखते हैं। हमारा थर्टी वनवा प्रश्न क्या बोल रहा है कि भारत का संविधान, इन भारत का यानी कॉन्स्टिट्यूशन भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रदान करता है। तो जो उसकी, जो भारत का संविधान है तो उसकी जो कार्यपालिका शक्ति वह कि किसको प्रदान करता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके। पहला है मंत्रिपरिषद को, दूसरा है राष्ट्रपति को, तीसरा है प्रधानमंत्री को और चौथा है संसद को। तो जो भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति है किसको शक्ति प्रदान करता है भारत का संविधान? तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, राष्ट्रपति को। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, राष्ट्रपति ही है जो भारत का संविधान भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रदान करता है। यहाँ पर क्या बोला है, देखिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। भारत के संविधान में यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अनुच्छेद 53 के अनुसार संघ की समस्त कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। यहाँ से एक प्रश्न पूछेगा कि अनुच्छेद 53 के अनुसार क्या आता है, तो आप बताइएगा जो संघ है उसकी समस्त कार्यपालिका की शक्ति किसमें होती है, राष्ट्रपति में निहित होती है। तो तो आपका जो संघ की जितनी समस्त कार्यपालिका शक्ति है वो किसमें वो निहित होती है, राष्ट्रपति में निहित होती है, आप याद रखिएगा। आइए चलिए हम अपने बत्तीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा बत्तीसवां प्रश्न क्या है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में आहूत होती है? तो जो भारतीय संसद है उसके दोनों सदन राज्यसभा और लोकसभा की जो संयुक्त बैठक जब होती है तो किस संबंध में बुलाई जाती है? आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है संविधान संशोधन विधेयक, दूसरा है वित्त विधेयक, तीसरा है भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन और चौथा है साधारण विधेयक। तो किस संबंध में संयुक्त बैठक बुलाई जाती है दोनों सदनों की भारतीय संसद की? तो आपका करेक्ट आंसर क्या है? डी, साधारण विधेयक, साधारण विधेयक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जब साधारण विधेयक को पारित करना होता है तो भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। अगर जो है जो है दोनों सदनों में जो है उस कानून को लेकर वो पारित नहीं हो पाता है तो उसको संयुक्त बैठक बुलाई जाती है साधारण विधेयक पर। यहाँ देखिए इसका जो है दिया हुआ है व्याख्या, इसको देख लेते हैं एक मिनट। साधारण विधेयक के संदर्भ में संसद के दोनों सदनों में, यहाँ देखिए दिया हुआ है, साधारण विधेयक के संदर्भ में जो संसद के दोनों सदन होते हैं, राज्यसभा लोकसभा में असहमति की स्थिति में राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। यहाँ से एक प्रश्न और पूछा जाएगा, किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, तो आप बताइएगा अनुच्छेद 108 के तहत। कौन से अनुच्छेद 108 के तहत जो है जब जो है साधारण विधेयक के संदर्भ में दोनों जो सदन है संसद के दोनों में असहमति होती है तो राष्ट्रपति द्वारा, एक प्रश्न और बन सकता है कि किसके द्वारा बुलाई जाती है संयुक्त बैठक, तो बताइएगा राष्ट्रपति द्वारा जो है संयुक्त बैठक बुलाई जाती है संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत, जिसकी अध्यक्षता कौन करता है। एक प्रश्न यहाँ से और बनेगा कि जब संयुक्त बैठक बुलाई जाती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा अध्यक्ष या फिर राष्ट्रपति करता है या फिर राज्यसभा अध्यक्ष। तो इसकी अध्यक्षता यहाँ देखिए अनुच्छेद 118 चार के तहत लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर करता है। तो इस संयुक्त बैठक की दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है उसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर करता है। आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा जो मैंने आपको पढ़ाया। अब देखिए अपने तैंतीसवें प्रश्न को देखते हैं। हमारा क्या है, पूछ रहा है भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है। देखिए मैंने भी आपको ऊपर ही बताया, फिर से वही सवाल जो है बनाकर पूछ दिया है, यानी यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। देखिए चार ऑप्शन यहाँ दिए गए, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और लोकसभा का अध्यक्ष। तो मैंने आपको बताया कि लोकसभा का अध्यक्ष जो है संयुक्त बैठक जब होती है संयुक्त अधिवेशन, उसकी अध्यक्षता करता है किस अनुच्छेद के अंतर्गत, अनुच्छेद 118 चार के अंतर्गत। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, लोकसभा का अध्यक्ष आपका जो है संयुक्त अधिवेशन की क्या करता है, अध्यक्षता करता है। आइए चलिए हम देखते हैं थर्टी फोरवां प्रश्न क्या पूछ रहा है, विधायी कार्य करने के लिए भारत की संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। जो विधायी कार्य होता है उसको करने के लिए भारत की संसद की जो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है भारत का राष्ट्रपति, दूसरा है संसद का वरिष्ठतम सदस्य, तीसरा है राज्यसभा का सदस्य सभापति और चौथा ऑप्शन है आपका लोकसभा का अध्यक्ष। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। लोकसभा का अध्यक्ष ही जो है संसद की संयुक्त बैठक की क्या करता है, अध्यक्षता करता है। अभी मैंने आपको ऊपर भी इससे रिलेटेड एक प्रश्न करवाया है, उसी प्रश्नों को दूसरी तरीके से पूछ रहा है, लेकिन आपको का करेक्ट आंसर एक ही होगा, लोकसभा का अध्यक्ष ही आपका जो है संयुक्त बैठक की, संयुक्त संसद की संयुक्त बैठक की क्या करता है, अध्यक्षता करता है।
आइए चलिए हम अपने थर्टी फाइववें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा थर्टी फाइववां प्रश्न क्या है कि केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो जो आपकी केंद्रीय मंत्री परिषद होती है वह किसके प्रति उत्तरदायी होती है, किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है? तो यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। पहला है जनता के प्रति, दूसरा राष्ट्रपति के प्रति, तीसरा है लोकसभा के प्रति और चौथा है राज्यसभा के प्रति। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी। जो आपका केंद्रीय मंत्री परिषद होता है वह किसके प्रति उत्तरदायी होता है? आपके लोकसभा के प्रति। जो आपकी संसद होती है लोकसभा, उसके प्रति जो है उत्तरदायी होता है, जितने भी मंत्री परिषद में होते हैं। यहाँ देखिए इसकी व्याख्या दी हुई है, इसको देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अनुच्छेद 75 टू के अनुसार मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे। इस अनुच्छेद के अंतर्गत अगर आपसे कोई पूछे क्या आता है तो बताइएगा मंत्री जो है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे अनुच्छेद 75 टू के अनुसार। फिर अनुच्छेद 75 थ्री के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। यह इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है जो मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, तो आप बताइएगा अनुच्छेद 75 थ्री के अंतर्गत। और अगर आपसे कोई पूछे कि मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है तो वह भी आप बता सकते हैं लोकसभा के प्रति जो है सामूहिक रूप से मंत्री परिषद आपकी क्या होती है, उत्तरदायी होती है। यहाँ देखिए अनुच्छेद 75 फाइव के अनुसार यदि कोई मंत्री यदि निरंतर छः माह तक संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं है तो उस अवधि तक समाप्ति पर मंत्री नहीं रहेगा। अगर कोई मंत्री निरंतर छः माह तक, कितने छः महीने तक संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, तो किसी भी सदन का सदस्य अगर वह छः महीने तक नहीं रहता है मंत्री, तो उस अवधि की समाप्ति पर वो क्या रहेगा, मंत्री नहीं रह जाएगा। तो इसमें यही कह रहा है कि अगर छः माह तक किसी भी संसद में जो है कोई भी मंत्री अगर सदस्य नहीं रहता है तो उसकी जो मंत्री की जो पद है वह समाप्त हो जाएगा, नहीं रहेगा उस अवधि की समाप्ति पर, छः माह की समाप्ति पर। आइए चलिए हम अपने थर्टी सिक्सवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा थर्टी सिक्सवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि एक संसदीय शासन प्रणाली के अंतर्गत मंत्री परिषद के सदस्य सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। वही प्रश्न दोबारा पूछा है, दूसरे तरीके से पूछा है, सवाल को घुमाकर। तो यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। पहला है राज्य के मुखिया के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति, तीसरा है संसद के लोकप्रिय निम्न सदन के प्रति, संसद के दोनों सदनों के प्रति। तो जो संसदीय शासन प्रणाली है आपकी, आप सभी लोग जानते हैं आपके भारत में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, उसके अंतर्गत जो मंत्री परिषद के सदस्य हैं वह सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि संसद के लोकप्रिय यानी निम्न सदन के प्रति, यानी कौन सी लोकसभा के प्रति जो है आपके उत्तरदायी होते हैं मंत्री परिषद। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा।
आइए चलिए हम अपने थर्टी सेवन में प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में मंत्रिपरिषद निम्न में से किसके प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। पहला है लोकसभा, दूसरा है राष्ट्रपति, तीसरा है उपराष्ट्रपति और चौथा है सर्वोच्च न्यायालय। तो आप सभी को इसका आंसर पता है क्या होगा? ए, लोकसभा के प्रति जो है आपके मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से क्या होते हैं? उत्तरदायी होते हैं। आइए चलिए हम अपने थर्टी एटवें प्रश्न को देखते हैं। क्या पूछ रहा है कि निम्न में से भारतीय संघ में नए राज्यों को प्रवेश कराने की शक्ति किसे प्राप्त है? अगर भारतीय संघ में नए राज्य को जोड़ना है तो उसे प्रवेश कराने की शक्ति निम्न में से किसे प्राप्त है? पावर वह किसके पास है? तो यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है राष्ट्रपति, दूसरा है उपराष्ट्रपति, तीसरा है उच्चतम न्यायालय और चौथा है संसद। और यह प्रश्न आपका दो बार पूछा गया है 2015 में भी और 2017 में भी यूपीजीआईसी की परीक्षा में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा डी। संसद को यह शक्ति प्राप्त है कि वह भारतीय संघ में नए राज्यों को प्रवेश करा सकता है, यानी नए राज्यों को जोड़ सकता है। संसद को यह शक्ति प्राप्त हुई है तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। भारत के संविधान में अनुच्छेद दो के अनुसार संसद विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकेगी। तो यहाँ एक प्रश्न और बन सकता है कि यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो आप बताइएगा अनुच्छेद दो के अंतर्गत। तो अनुच्छेद दो के अंतर्गत क्या आता है कि संसद जो है कानून का यानी विधि द्वारा जो भी वह ठीक समझे शर्तों पर वह नए राज्यों का प्रवेश यानी उस नए राज्यों की स्थापना कर सकता है अनुच्छेद दो के अंतर्गत। इसी प्रावधान के अनुसार सिक्किम को वर्ष 1975 में भारतीय संघ में प्रवेश दिया गया था और इसी प्रावधान का इस्तेमाल करते हुए अनुच्छेद दो के हिसाब से जो ये सिक्किम है, इसी के अनुसार सिक्किम जो आपका है उसको वर्ष कब 1975 में भारतीय संघ में क्या दिया गया, प्रवेश दिया गया था। यहाँ से एक प्रश्न आपका और भी बनता है कि सिक्किम को भारतीय संघ में कब प्रवेश दिया गया, तो आप बताइएगा अनुच्छेद अनुच्छेद दो के अनुसार 1975 में। कब, किस वर्ष में, 1975 में, ठीक है। आइए चलिए हम अपने थर्टी नाइन में प्रश्न को देखते हैं। क्या पूछ रहा है कि भारत के संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे नए राज्यों को स्थापित करने की शक्ति प्राप्त है? तो जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंतर्गत जो है किसे नए राज्यों को स्थापित करने की शक्ति प्राप्त है? तो यही प्रश्न ऊपर पूछा था, दोबारा से वही प्रश्न पूछ रहा है दूसरे तरीके से। तो चार ऑप्शन आपके दिए गए, पहला है राष्ट्रपति, दूसरा है संसद, तीसरा है सर्वोच्च न्यायालय और चौथा है मंत्रिमंडल। तो आपको पता है करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, बी। संसद को ही यह शक्ति प्राप्त है कि वह नए राज्यों की स्थापना कर सकता है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद दो के अंतर्गत। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत किसी नए राज्य को स्थापित करने की शक्ति संसद को दी गई है।
यहाँ चलिए आइए हम अपने चालीसवें प्रश्न को देखते हैं। चालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अनुच्छेद तीन दिया गया है, जबकि यहाँ पर अनुच्छेद दो है। तो अनुच्छेद दो के अंतर्गत किसी नए राज्य को स्थापित करने की शक्ति संसद को दी गई है। और यहाँ देखिए आपका चालीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है कि संसद का एक गैर सदस्य अधिकतम कितनी अवधि के लिए मंत्री बना रह सकता है? अगर संसद का कोई गैर सदस्य है तो अधिकतम कितनी अवधि के लिए वह मंत्री बना रह सकता है? यहाँ चार ऑप्शन दिए गए पहला है एक वर्ष, दूसरा है दो वर्ष, तीसरा है तीन महीने और चौथा है चार महीने। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? डी छः महीने तक संसद का कोई गैर सदस्य जो है मंत्री बना रह सकता है। यहाँ इसकी व्याख्या दी गई चलिए इसको देखते हैं। यदि कोई मंत्री बिना संसद की सदस्यता के मंत्री पद धारित करता है तो वह अधिकतम छः माह तक मंत्री बना रह सकता है। यदि कोई मंत्री संसद की सदस्यता के बिना मंत्री पद धारित करता है तो अधिकतम कितने दिन तक? छः महीने तक मंत्री बना रह सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा कितना? छः महीने तक। यही ऊपर वाले प्रश्न में पूछा था आपसे। मंत्री पद पर बने रहने के लिए उसे छः माह के अंदर किसी भी सदन की सदस्यता प्राप्त करनी आवश्यक है। और यदि वह अपने मंत्री पद पर बना रहना चाहता है तो वह छः महीने के छः महीने के अंदर किसी भी सदन, चाहे राज्यसभा या लोकसभा के सदन की सदस्यता जो है प्राप्त करनी क्या है, आवश्यक है, इम्पोर्टेंट है। आइए चलिए हम अपने फोर्टी वन प्रश्न को देखते हैं। क्या पूछा है कि संसद के किसी सदन की बैठक के लिए न्यूनतम गणपूर्ति कितनी होनी चाहिए? अगर संसद के यानी पार्लियामेंट के किसी भी सदन में बैठक करनी है तो न्यूनतम मिनिमम गणपूर्ति कितनी होनी चाहिए? कितने सदस्य जो है वहाँ पर होने चाहिए संसद में अगर बैठक करनी है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है समस्त सदस्य संख्या का एक दसवां भाग, समस्त सदस्य संख्या का एक पांचवा भाग, समस्त सदस्य संख्या का एक बटे छः और या फिर समस्त सदस्य संख्या का एक बटे बारह भाग। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? ए, समस्त सदस्य संख्या का, अगर जितने भी लोग हैं उसकी सदस्य संख्या का एक बटे दस लोग अगर संसद के किसी भी सदन में मौजूद हैं तो उस सदन की बैठक के लिए यह न्यूनतम गणपूर्ति होगी। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। अनुच्छेद सौ तीन, अनुच्छेद सौ के अनुसार जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक संसद के प्रत्येक सदन का अधिवेशन गठित करने के लिए गणपूर्ति सदन के सदस्यों की कुल संख्या का कितना दसवां भाग होगा। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद सौ के अनुसार संसद विधि द्वारा, कानून द्वारा या अन्यथा उपबंध ना करे तब तक संसद के प्रत्येक सदन का जो अधिवेशन होगा यानी बैठक बैठक होगी उसको गढ़ गठित करने के लिए गणपूर्ति सदस्य संख्या की के कितना एक बटा दसवां भाग जो है होना चाहिए। या किस अनुच्छेद के अनुसार? अनुच्छेद सौ तीन के अनुसार।
आइए चलिए हम अपने फोर्टी टू प्रश्न को देखते हैं। भारत में संसद के एक सदन की गणपूर्ति क्या होती है? वही प्रश्न दोबारा पूछा है, चार ऑप्शन दिए गए, एक बटा दो भाग होनी चाहिए सदन की कुल सदस्य संख्या का, या फिर एक बटा तीन, या फिर दो बटा तीन, या फिर एक बटा दस भाग। तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया तो आप सभी लोगों को करेक्ट आंसर मालूम ही चल गया होगा और याद भी हो गया होगा। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, सदन की कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस भाग जो है संसद की बैठक की वक्त मौजूद बैठक करवाने के लिए यह जो है मिनिमम गणपूर्ति है आपकी। फोर्टी थ्रीवा प्रश्न क्या है कि भारत में संसद के एक सदन की गणपूर्ति क्या होती है? तो यह वही फिर से प्रश्न पूछा है, चार ऑप्शन दिए गए, एक बटा दो भाग सदन की कुल सदस्यता का, या फिर एक बटा तीन, या फिर दो बटा तीन, या एक बटा दस भाग। तो आप सभी को पता है कि अगर किसी सदन की गणपूर्ति क्या होती है भारत में संसद की, तो एक बटा दस। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है, सदन की कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस भाग जो है मौजूद होना चाहिए संसद की बैठक के वक्त, या सदन की क्या है मिनिमम गणपूर्ति है। यहाँ देखिए फोर्टी फोरवा प्रश्न हमारा क्या पूछ रहा है, राज्यसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो जो आपका राज्यसभा सदन है उसमें से निम्नलिखित में से कौन सा सही है? पहला ऑप्शन है इसके सदस्यों का एक तिहाई प्रत्येक दो वर्षों में रिटायर होता है, इसके सदस्यों का एक तिहाई प्रत्येक तीन वर्षों में रिटायर होता है, इसके सदस्यों का दो तिहाई प्रत्येक दो वर्षों में रिटायर होता है, या इसके सदस्यों का दो तिहाई प्रत्येक तीन वर्षों में रिटायर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ए बिल्कुल करेक्ट है। इस जो राज्यसभा है इसके सदस्यों का जो एक तिहाई, एक तिहाई है, एक तिहाई प्रत्येक जो है दो वर्षों में क्या होता है, रिटायर होता है। कितने? दो वर्षों में एक तिहाई भाग राज्यसभा का। आइए चलिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। राज्यसभा कैसा सदन है? राज्यसभा आपका स्थायी सदन है। अब अगर आपसे कोई पूछे, यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है, राज्यसभा कैसा सदन है, तो आप बताइएगा राज्यसभा स्थायी सदन है। इसका विघटन नहीं होता है। इसके एक तिहाई सदस्य यानी एक बटा तीन, एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक कितने, प्रत्येक दो वर्षों में रिटायर हो जाते हैं तथा उतने ही सदस्य क्या किए जाते हैं, फिर से निर्वाचित किए जाते हैं यानी लाए जाते हैं। अतः इसके सदस्यों का कार्यकाल कितने होता है, छः वर्ष का होता है। तो एक प्रश्न यहाँ और बनता है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, तो छः वर्ष का राज्यसभा के सदस्यों का क्या होता है, कार्यकाल होता है। और एक बटा तीन सिहाई तिहाई सदस्य जो हर दूसरे वर्ष रिटायर होते हैं तो उनकी जगह पर किसी और को क्या किया जाता है, निर्वाचित किया जाता है। आइए चलिए हम अपना देखते हैं फोर्टी फाइव में प्रश्न को। यह पूछ रहा है कि राज्यसभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है। तो आपको बताना है कि जो राज्यसभा है उसके संबंध में निम्नांकित में से कौन सा कथन जो है वह सही है। यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला, यह विघटित की जा सकती है, दूसरा, इसके सदस्य प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, तीसरा, यह वास्तविक शक्तियों का प्रयोग करती है, और चौथा, यह विघटित किए जाने योग्य नहीं है।
तो अगर आपको राज्यसभा के बारे में पूर्ण जानकारी है तो आप इसमें से बता देंगे कि कौन सा कथन सही है। तो आपका कौन सा कथन सही है? डी। अभी मैंने आपको ऊपर बताया कि यह विघटित किए जाने योग्य नहीं है, इसका विघटन कभी नहीं होता, यह एक अस्थायी सदन है। यह विघटित की जा सकती है या गलत है, इसके सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, ना कि अप्रत्यक्ष रूप से। और यह वास्तविक शक्तियों का प्रयोग करती है, यह भी गलत ऑप्शन है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आइए चलिए अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न क्या है कि राज्यसभा का जो सभापति होता है वह निर्वाचित होता है। जो राज्यसभा का सभापति होता है यानी जो अध्यक्षता करता है वो उसका निर्वाचन कैसे होता है वह बताना है। यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला राज्यसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सभी सदस्यों द्वारा, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा या संसद के सभी सदस्यों द्वारा। तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है या इंपॉर्टेंट है तो आप बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो राज्यसभा के सभापति का निर्वाचन कैसे होता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? डी। जो संसद के सभी सदस्यों द्वारा राज्यसभा के सभापति का क्या होता है? निर्वाचन होता है। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ देखिए क्या कहा गया है कि अनुच्छेद 89 वन में कहा गया है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। तो यहाँ देखिए क्या कहा गया है, अनुच्छेद 89 वन में कहा गया है कि जो उपराष्ट्रपति होगा वह क्या होगा? राष्ट्रपति, राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। इसको याद रखिएगा, यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है कि इस अनुच्छेद के अंतर्गत यह कहा गया है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा, अनुच्छेद eighty one, eighty nine one के तहत। और एक और कि राष्ट्रपति जो है, कौन जो है राज्यसभा का पदेन सभापति होगा? तो बताइएगा उपराष्ट्रपति है जो राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों, राज्यसभा एवं लोकसभा के सभी सदस्यों, निर्वाचित एवं मनोनीत से मिलाकर बनने वाले निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है। तो जो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है वो जो संसद के दोनों सदन होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा, उसके जितने भी सदस्य होते हैं, निर्वाचित हो या चाहे मनोनीत हो, हो उनसे मिलकर जो उनके निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है, जिसका वर्णन संविधान के किसमें, अनुच्छेद छाछठ एक में किया गया है। फिर यहाँ देखिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से। निर्वाचन के लिए अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति की एकल संक्रमणीय मत प्रणाली को क्या किया जाता है? अपनाया जाता है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली या संक्रमणीय मत प्रणाली को अपनाया जाता है। और ऐसे निर्वाचन में मतदान कैसा होता है? गुप्त होता है। तो ऐसे निर्वाचन में जो इलेक्शन होता है यानी वोटिंग होती है वो क्या होता है? गुप्त होता है। अतः राज्यसभा के सभापति का निर्वाचन संसद के सभी सदस्यों द्वारा किया जाता है। आइए चलिए हम अपने फोर्टी सेवनवें प्रश्न को देखते हैं। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन है? यही देखिए मैंने आपसे बोला था यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है। यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है राष्ट्रपति, दूसरा स्पीकर, तीसरा है उपराष्ट्रपति और चौथा है भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो राष्ट्रपति का पदेन सभापति कौन है? सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, उपराष्ट्रपति आपके जो है राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं।
चलिए हम अपने फोर्टी एटवें प्रश्न को देख लेते हैं। क्या कह रहा है कि राज्यसभा को धन विधेयक पर कितने दिनों के अंदर अपनी संस्तुति देनी होती है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रखिएगा। जो राज्यसभा है, जो फाइनेंशियल बिल होता है, आपका धन विधेयक होता है, उसको कितने दिनों के अंदर अपनी संस्तुति देनी होती है, कितने दिनों के अंदर? तो यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है चौदह दिनों में, दूसरा है पंद्रह दिनों में, तीसरा इक्कीस दिनों में और चौथा है तीस दिनों में। तो आपका करेक्ट आंसर क्या है? तो संस्तुति आपको चौदह दिनों में, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चौदह दिनों में जो है राज्यसभा को धन विधेयक पर जो है अपनी संस्तुति देनी होती है। यहाँ देखिए इसकी व्याख्या दी है, इसको देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 109 के उपबंधों के अनुसार धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा के पास सीमित शक्तियां हैं। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 109 के अंतर्गत धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा के पास क्या है? सीमित शक्तियां, लिमिटेड पावर है। किसी धन विधेयक यानी फाइनेंशियल बिल को लोकसभा द्वारा पारित कर राज्यसभा के पास उसकी सिफारिशों के लिए भेजा जाता है। तो <clears throat> जब धन विधेयक लोकसभा में पारित हो जाता है तो राज्यसभा में भेजा जाता है, उसकी सजेशंस के लिए, एडवाइस के लिए भेजा जाता है कि इसमें क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं। राज्यसभा द्वारा विधेयक को प्राप्ति की तारीख से, जिस दिन से राज्यसभा को विधेयक की प्राप्ति होती है उससे चौदह दिनों की अवधि के भीतर, चौदह दिनों के अंदर सिफारिशों सहित, सिफारिशों के बिना या सिफारिशों के बिना लोकसभा को वापस भेजना होता है। अगर जो है कोई विधेयक प्राप्त हो जाता है राज्यसभा को तो चौदह दिन के अंदर या तो सिफारिश सहित, सजेशन सहित या फिर सजेशन के बिना ही लोकसभा को क्या वापस भेजना होता है। चौदह दिन की समाप्ति के बाद धन विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाता है। और जब वह चौदह दिन समाप्त हो जाते हैं तो धन विधेयक संसद के दोनों सदनों से पारित क्या किया जाता है, समझ लिया जाता है। धन विधेयक संसद के निम्न सदन अथवा लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। और जो ये आपका यहाँ से एक प्रश्न और बनता है, जो आपका फाइनेंशियल बिल है यानी धन विधेयक है, वह किस सदन में पेश किया जाता है? तो आप बताइएगा निम्न सदन अथवा लोकसभा में ही जो है धन विधेयक को क्या किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। आइए चलिए हम अपने फोर्टी नाइनवें प्रश्न को देखते हैं। क्या कह रहा है, धन विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि अब महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। यहाँ देखिए पूछ दिया, चार ऑप्शन दिए हैं, पहला है राज्यसभा, दूसरा है लोकसभा, तीसरा है संसद के संयुक्त अधिवेशन में और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? अभी मैंने आपको ऊपर बताया, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, लोकसभा। जो धन विधेयक है वह लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है, आपके निम्न सदन में प्रस्तुत किया जाता है। यहाँ देखिए दिया हुआ है, अनुच्छेद 109 में धन विधेयक की विशेष प्रक्रिया तथा अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि फाइनेंशियल बिल की डिफिनेशन किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है यानी परिभाषा, तो आप बताइएगा अनुच्छेद 110 के अंतर्गत। और अनुच्छेद 109 में क्या है, धन विधेयक की विशेष प्रक्रिया है। इसे लोकसभा में ही क्या किया जाता है, प्रस्तुत किया जा सकता है। इसको प्रस्तुत करने से पूर्व राष्ट्रपति की संस्तुति लेना आवश्यक होता है। तो अगर आपको फाइनेंशियल बिल यानी धन विधेयक को प्रस्तुत करना है लोकसभा में, जबकि यह केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत की जा सकती है, तो उससे पहले राष्ट्रपति से यानी प्रेसिडेंट से संस्तुति लेना क्या होता है, आवश्यक होता है। कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, इसका प्रमाणीकरण लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पर क्या बोला है, अगर कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो इसका प्रमाणीकरण कौन करता है, तो इसका प्रमाणीकरण जो है आपके लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाता है, स्पीकर द्वारा किया जाता है। यहाँ से एक प्रश्न और बन सकता है, अगर कोई पूछे कि धन कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका प्रमाणीकरण कौन कर सकता है, तो आप बताइएगा लोकसभा के अध्यक्ष कर सकते हैं, स्पीकर द्वारा किया जाता है लोकसभा के। तो यहाँ पर हमारे सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न समाप्त होते हैं लोकसभा, राज्यसभा और समितियों से संबंधित। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसका थर्ड पार्ट मैं कल अपलोड कर दूंगी। इसके आगे भी कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कृपया करके मेरी पूरी वीडियो को देखिएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you very much.